Delhi Capitals मंगलवार यानी कि 4 अप्रैल को आईपीएल 2023 के सातवें मैच में डिफेंडिंग चैंपियन गुजरात टाइटंस की मेजबानी करेगी। ये मैच अरुण जेटली स्टेडियम में खेला जाएगा, जिसे पहले फिरोज शाह कोटला के नाम से जाना जाता था। दिल्ली कैपिटल्स ने सीजन की खराब शुरुआत की क्योंकि उन्हें लखनऊ सुपर जायंट्स के हाथों बड़े पैमाने पर पीटा गया था। टाइटंस ने हालाँकि सीजन की विजय शुरुआत की है क्योंकि उन्होंने शुरुआती मैच में चेन्नई सुपर किंग्स को हरा दिया था। दोनों टीमों के टकराने के साथ ही दोनों कप्तानों के बीच भी दिलचस्प मुकाबला होगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है कशफी और आप देख रहे हैं Gamethon का डिजिटल प्लेटफॉर्म। दिल्ली कैपिटल्स और गुजरात टाइटंस के बीच आईपीएल 2023 का मैच मंगलवार यानी कि 4 अप्रैल को दिल्ली के अरुण जेटली स्टेडियम में खेला जाएगा। मैच मंगलवार को भारतीय समय अनुसार शाम साढ़े सात बजे से शुरू होगा। दिल्ली कैपिटल्स ने पिछले मैच में एलसीजी के खिलाफ निराशाजनक शुरुआत की थी। वे दोनों विभागों में मात खा गए थे और मौजूदा चैंपियन के खिलाफ मैच में चेंज जरूरी होगा। टाइटंस ने शानदार शुरुआत की और सीएसके के खिलाफ मैच में अपने चैंपियनशिप का जलवा दिखाया। उनके लिए कुछ कठिन दौर था, लेकिन खराब दौर से गुजरते हुए उन्होंने बड़ी जीत हासिल की। डीसी के खिलाफ टाइटंस के कप्तान हार्दिक पांड्या भी यही रणनीति अपनाने के इच्छुक होंगे। डीसी और जीटी दोनों के पास अच्छे विदेशी खिलाड़ी हैं, लेकिन डीसी विदेशियों के पास पिछले मैच में एक सामूहिक डे ऑफ था। डीसी अपने घरेलू दर्शकों के सामने खुद को प्रेरित करने की उम्मीद कर रहे होंगे, लेकिन गुजरात की टीम के पास कैपिटल्स को हराने के लिए पर्याप्त गुण हैं। ऐसा लग रहा है कि गुजरात टाइटंस इस टाई में आगे है, लेकिन कैपिटल्स इतिहास को बदलने के लिए इच्छुक होंगे। ये दोनों टीमें अब तक सिर्फ एक बार भिड़ी हैं और गुजरात टाइटंस 14 रन से मैच में विजय हुई थी। हमारे अनुसार दिल्ली कैपिटल्स के जीतने के चांसेस 35% तक है और वहीं गुजरात की टीम के विनिंग चांसेस पैंसठ प्रतिशत तक होंगे। इसी रिपोर्ट के साथ हम आपसे लेते हैं विदा और जल्द ही मिलेंगे एक नई प्रेडिक्शन के साथ। तब तक के लिए देखते रहिए Gamethon का डिजिटल प्लेटफॉर्म।